आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है expand H N R N A. H N R N A को हमें फुल्ली एक्सपेंड करके बताना है क्या होता है। सेकंड ऑप्शन में पूछा, सेकंड क्वेश्चन में पूछा है name the enzyme that transcribe it, उस एंजाइम का नाम बताना है जो इसको ट्रांसक्राइब करता है। फिर थर्ड क्वेश्चन में पूछा है इट इज अ precursor, ये एक प्रीकर्सर है तो ये क्या बनाता है फॉर्म लेटर, तो बाद में ये क्या बनाता है, इससे क्या बनता है। तो देखिए एच एन आर एन ए होता है हमारा heterogeneous nuclear RNA, heterogeneous nuclear RNA जो कब बनता है, जो हमारा एक आ, जब हमारा जो ट्रांसक्रिप्शन होता है उसके बाद जो हमारा आरएनए पॉलीमरेज टू है, जो हमारा आरएनए पॉलीमरेज टू है वो इसको ट्रांसक्राइब करता है डीएनए से। ये एक डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है जो क्या बनाता है, डीएनए को एज अ टेम्पलेट यूज करके हमारा हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए बनाता है। ओके, हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए बनाता है जो एक प्रीकर्सर होता है, मतलब ये एक प्रीकर्सर होता है किसका, एमआरएनए का, हमारे मैसेंजर आरएनए का ये प्रीकर्सर होता है। प्रीकर्सर कैसे होता है कि जो हेट्रोजीनस न्यूक्लियर आरएनए है इसके पास एक्सोन्स और इंट्रोन्स दोनों प्रेजेंट होती हैं, तो इसमें से हम क्या करते हैं, जो हमारी इंट्रोन्स है ओके, उनको हम स्प्लाइस आउट कर लेते हैं, उन्हें हम काट लेते हैं और जो इसके बाद जो बचता है इसकी कैपिंग और टेलिंग वो सब करके हम क्या बनाते हैं, एमआरएनए बनाते हैं। तो hnRNA की प्रोसेसिंग में क्या-क्या होता है, hnRNA की प्रोसेसिंग में कैपिंग, टेलिंग और स्प्लाइसिंग होती है। ओके, ये सब काम होने के बाद जो हमारा आरएनए तैयार होता है वो कहलाता है एमआरएनए। और इस एमआरएनए को फिर हम फर्दर कहाँ ट्रांसपोर्ट करते हैं, न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में इसको लेकर के जाते हैं, जहां ये किस काम आता है, जहां ये हमारा जो प्रोटीन सिंथेसिस है उसमें हेल्प करता है, क्योंकि इसके पास इंफॉर्मेशन होती है डीएनए से पर्टिकुलर प्रोटीन सिंथेसिस करने की। ओके, तो ये सब मॉडिफिकेशन होने के बाद जो हमारा hnRNA वो एमआरएनए बन जाता है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।